नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। डिजिटल India कार्यक्रम के छह साल पूरे होने के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि डिजिटल India पारदर्शी, भेदभाव रहित व्यवस्था और भ्रष्टाचार पर चोट है। डिजिटल India समय, श्रम और धन की बचत है। Digital India minimum government maximum governance है और इससे सरकारी तंत्र तक हर किसी की पहुंच है। इस मौके पर सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद भी मौजूद रहे। कोरोना काल में दिल्ली के अभिभावकों को बड़ी राहत मिली है। कोरोना काल में आर्थिक तंगी झेल रहे अभिभावकों को राहत देते हुए दिल्ली सरकार ने सभी निजी स्कूलों के शैक्षणिक साल 2020-21 में वसूली गई फीस में 15 प्रतिशत की कटौती करने का आदेश दिया है। उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा कि कोरोना काल में जब सभी अभिभावक आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं, उस दौरान फीस में पंद्रह प्रतिशत की कटौती उनके लिए बहुत बड़ी राहत होगी। राजस्थान में एंटी करप्शन ब्यूरो की भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ मुहिम जारी है। जयपुर, जोधपुर और चित्तौड़गढ़ में तीन अफसरों के चौदह ठिकानों पर एक साथ कार्रवाई की जा रही है। जयपुर में जयपुर विकास प्राधिकरण के इंजीनियर निर्मल गोयल के घर आय से ज्यादा संपत्ति मिली है। बताया जा रहा है कि जेडीए के इस इंजीनियर की सैलरी डेढ़ लाख रुपए है, लेकिन जयपुर की पॉश कॉलोनी में चार आवास, फार्म हाउस के अलावा घर पर तीन लाख सतासी हजार नगद सहित समेत पांच महंगी कारें भी मिली हैं, जबकि तीन बैंकों में इस इंजीनियर के लॉकर भी हैं जिसे खोला जाना बाकी है। आर्थिक बदहाली के दौर से गुजर रहे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने आखिरकार सच्चाई स्वीकार कर ली है। इमरान ने मान लिया है कि मौजूदा वक्त में मुल्क के सामने पेट भरने का भी संकट है। एक कार्यक्रम में बोलते हुए पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने कहा कि खाद्य सुरक्षा पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी चुनौती है और लोगों को खाने की कमी से बचाने के लिए कदम उठाने की आवश्यकता है। नए आईटी नियमों के तहत कू और गूगल ने अपनी रिपोर्ट सौंपी है। अपनी रिपोर्ट में बताया है कि कितनी शिकायतें आई और क्या एक्शन लिया गया है। दरअसल TWITTER और भारत सरकार के बीच इसी मसले पर लंबे वक्त से विवाद चल रहा है। नए नियम मई महीने से ही लागू हो चुके हैं। नए आईटी नियमों के बीच केंद्र सरकार और TWITTER के बीच अभी तकरार चल रही है। इन सब के बीच अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ने भी इन नियमों के तहत काम करना शुरू कर दिया है। भारतीय प्लेटफॉर्म कू गूगल ने अपनी पहली कंप्लायंस रिपोर्ट सरकार को सौंप दी है। उम्मीद जताई जा रही है कि जल्द ही Facebook भी अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपेगा।
कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डीके शिवकुमार ने राज्य में कोरोना वायरस महामारी से होने वाली मौतों को लेकर बड़ा दावा किया है। डीके शिवकुमार ने कहा है कि राज्य में इस साल कोरोना से तीन लाख से ज्यादा लोगों की जान गई है। हमारी पार्टी उन लोगों की लिस्ट बना रही है जिन्होंने इस महामारी की वजह से दम तोड़ दिया। उन्होंने राज्य सरकार पर आरोप लगाया कि सरकार मौत के आंकड़ों को कम कर कर दिखा रही है। पंजाब कांग्रेस में मचे घमासान का हल निकालने में जुटे पार्टी हाईकमान ने आखिरकार विधायक नवजोत सिंह सिद्धू को बड़ी जिम्मेदारी देने का फैसला कर लिया है। ये संकेत पार्टी के पंजाब मामलों के प्रभारी हरीश रावत ने दिए हैं। पता चला है कि राहुल और प्रियंका के साथ हुई मीटिंग में प्रदेश कांग्रेस के दो अन्य पदों को लेकर चर्चा हुई। कांग्रेस का पंजाब प्रदेश अध्यक्ष और 2022 विधानसभा चुनाव में कैंपेन कमेटी का प्रभारी, ये दो अहम पद हैं। सूत्रों का कहना है कि सिद्धू ने इन दो पदों पर अपनी सहमति जता दी है। पश्चिम बंगाल विधानसभा में आज से बजट सत्र शुरू हो रहा है। इस सत्र की शुरुआत में ही ममता सरकार और राज्यपाल के बीच टकराव की आशंका तेज हो गई है। इसकी झलक आज दोपहर दो बजे देखने दिखने की पूरी उम्मीद है। बंगाल विधानसभा में बजट सत्र की शुरुआत दोपहर दो बजे राज्यपाल जगदीप धनखड़ के अभिभाषण के साथ शुरू होगी, लेकिन धनखड़ ने साफ कर दिया है कि जो सरकार ने लिख कर भेजा है वो सदन में नहीं पढ़ेंगे। पंजाब में चुनावी मौसम के बीच बिजली की भारी कटौती हो रही है। राज्य में 15 से 16 घंटे बिजली की कटौती की जा रही है। हालात ऐसे हो गए हैं कि सरकारी दफ्तरों में काम के घंटों को भी कम कर दिया है और इसके साथ ही एसी भी बंद रखने के आदेश दे दिए गए हैं। बिजली कटौती को लेकर विपक्ष कैप्टन अमरिंदर सरकार पर हमलावर हो गया है। इसके मद्देनजर आज अकाली दल सरकार के खिलाफ प्रदर्शन भी करेगा। पंजाब में हो रही बिजली कटौती से परेशान लोग सड़कों पर उतर चुके हैं। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.